हे गाइस, तो कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं कल जो IBPS PO Mains का रिज़ल्ट आया था। बहुत लोग इस कन्फ्यूजन में हैं कि आ, सर मैथ्स की कट ऑफ नहीं निकली होगी। देखिए मेरे हिसाब से मैथ्स की जो कट ऑफ गई है वो दो मार्क्स के आसपास गई है। तो जिन लोगों को भी लग रहा था कि मैथ्स की कट ऑफ नहीं निकल पाई, तो आप सोचिए क्या आपके बाकी सब्जेक्ट सही गए थे? क्योंकि मुझे ऐसा फील होता है कि करंट अफेयर्स या जीए का जो पोर्शन था उसकी कट ऑफ नौ के आसपास गई होगी, नौ या मे भी हो सकता है आठ या नौ मार्क्स गई होगी। तो बहुत लोग जो सोच रहे थे कि मैथ्स की कट ऑफ नहीं निकाल पाएंगे, तो हो सकता है कि अगर उनका जीए पोर्शन वीक था तो दोस्तों ये भी हो सकता है कि उनका जीए पोर्शन ना निकला हो और इस वजह से उनका डिस्क्रिप्टिव या उनकी इंडिविजुअल कट ऑफ चेक नहीं हुई हो या नहीं देखी गई हो। तो ये रीज़न हो सकते हैं दोस्तों। दूसरी बात, अगर मैं ओवरऑल कट ऑफ की बात करूँ तो मेरे हिसाब से वो सेवेंटी तो क्रॉस बिल्कुल भी नहीं करी होगी, सेवेंटी के आसपास ही कट ऑफ रही होगी, क्योंकि मेरे खुद के बहुत सारे दोस्त थे जिन्होंने बताया सर हमारे तो फिफ्टीज़ में अटैम्प्ट थे, सिक्सटीज़ में अटैम्प्ट थे और डिस्क्रिप्टिव ऐड होकर हमारे एक मार्क्स लगभग सेवेंटीज़ के आसपास ही वो एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो दोस्तों वहाँ से तो यही फील होता है कि सिक्सटी फाइव से सेवेंटी कट ऑफ गई होगी और सेवेंटी भी नहीं गई होगी, on a sixty five, on a sixty five side he cut off रही होगी। तो फ़िलहाल तो दोस्तों यही देखने को लग रहा है और तीन चार दिन में आज से आपको अपना स्कोर कार्ड देखने को मिल जाएगा। अनफॉर्चुनेटली उन लोगों को अपना स्कोर कार्ड देखने को मिल जाएगा जिनका मेंस क्वालिफाई नहीं हो पाया, क्योंकि बहुत सारे डिजर्विंग कैंडिडेट थे उसमें। मैं खुद समझ सकता हूँ दोस्तों ये चीज़। इस बार मेरा I B P S P O mains qualify हो गया है, लास्ट ईयर भी हुआ था और साथ ही साथ जिनका भी हुआ है उनको भी यही लग रहा है कि काश जल्दी से जल्दी स्कोर कार्ड आए और वो देख लें स्कोर कार्ड, कि उससे उनको कम से कम ये राहत तो मिल जाए कि कम से कम वो ये सोच अंदाज़ा लगा पाएँ कि उनके कट ऑफ से कितने ज़्यादा मार्क्स हैं। तो see you in the next video guys and prepare well. See you in the next video.